उस प्रेट को निकाल कर बाहर करें और मुझे पर अपनी अनुकब्पा करें मेरी रख्षा करें आपकी सदा ही जए हो आप मेरी हांकों में देखती रही है जो पैरलाइज देने वाला है उसका पता चलगा है क्योंकि पैरलाइज में आपका कोई यंग ठेडा नहीं हुआ है भी उसने टेडा किया हो बात लगया और आपको आधे शरीर में दर्द रहते हैं और एक बात दुनिया के डाक्टर जान ले आलो पैथी के जब भी पैरलाइज अटेक होगा नाडियों का तब आपको उस समय में शेक दर्दो लेकिन पैरलाइज के बाद दर्द नहीं होता क लिख लो यह बात अगर आपका हाथ यू रह गया कोई बात नहीं लेकिन दर्द नहीं है आपको शरीर में मैंने पैरलाइज के बहुत मरीज देखें एक नहीं देखा है यह बात मैं डाक्टरों को भी समझा दूं ठीक है ना आँखो में देखो कान में फूब लगा है आख बंद करके महसूस कर प्पहले इसको कहां गया फून को और यहां गया और पूरे शरीर में गये कि अभी आदे में गया आदे में पूरे शरीर में नीचे तक गये पैर तक फिर महसूस करिए कि आख बंद कर छोटा आती है कि अगये कुछ खाएगा चाभी दो तो देखाड़ी में चलता होता है कि अगये को कहां गये नीचे तक गये इस पूरे अंग में आधे अंग में इसके प्रेट विरास्ता है और कुछ नहीं वह अभी शिर में हैं आप कौन सी बार आएँ मेरे पास दूसरी बार आयो हो सकता है पहली बार में आप सामखरी का पैक्ट देगे थे हां के ना नहीं देखे थे अपकी बार सामकरी का पैकट देना ताकि इसकी तिवरता हो जाए ठीक है आपके बच्चे को और ज्यादा लाब मिल जाए बोलो जाए शनीदर पैर मार जमीन पे और दर्द बता मुझे कहा है एक है अभी है कहीं दर्द पूरे शरीर में यह सिर में ही है यह आपको पैरलाइस का टेक नहीं था यह प्रेट का टेक अगर पैरलाइस का टेक होता तो डॉक्तर रोशे पिर चैरा एक दम में सीधा इनी होता है कैसा होता है यह जैड़ा उसा चकर इसी से आते आते ना सर में बठा है अब यह सिर पे दर्द घ्रमार पार जमीन पे जैशनी देव पता सरमेदार देखा अब नहीं है यहीं दोश है इसको और कोई दोश ही नहीं है कभी मत समझाना इसको परलाइज का कोई अटेक नहीं पड़ा था है न और दो बारा होगे ठीकी नहीं हो जाएगी बोलिये जाए शनीदेव